चलो यार आगे बढ़ते अपने कोर्स में और अब हम लोग फाइल पे ऑपरेशंस परफॉर्म करते हैं। अभी तक हम लोगों ने ऐड कॉन्टैक्ट फॉर्म को चालू कर लिया है, that means हम इसमें डिटेल्स डाल के और डेटाबेस में इसको पहुंचा पा रहे हैं और हमें प्रॉपर मैसेज भी मिल रहा है। लेकिन हमारे पास यहाँ पे जो इमेज है, ये रही इमेज, इस इमेज को हम लोगों ने प्रोसेस नहीं किया है। तो अब हम लोग इमेज को प्रोसेस करेंगे और यहाँ से बहुत ही कमाल की और बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज़ आप सीखने वाले हो, क्योंकि हम लोग इमेज को वैलिडेट करेंगे with the help of custom validator. जी हाँ, हम लोग एक कस्टम वैलिडेटर बनाएंगे और उस वैलिडेटर की हेल्प से इमेज को वैलिडेट करेंगे। तो काफ़ी चीज़ है। दूसरी चीज़, हम लोग इमेज को रिसीव करेंगे एंड रिसीव करने के बाद इमेज का जो कॉन्टेंट है उसको सेव करेंगे cloud पे। तो हम cloud की चीज़ भी सीखने वाले हैं। जो हमें cloud से url मिलेगा उस url को हम लोग अपने डेटाबेस में रखेंगे। साथ ही साथ में इमेज का प्रीव्यू भी हमें दिखाना है। तो आप काफ़ी चीज़ें सीखने वाले हो। चलो भाई इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और सबसे पहले हम एक सिंपल सा बेसिक इस वीडियो के अंदर फाइल को रिसीव करने का एक कह सकते हो तरीका क्रिएट करते हैं कि हम फाइल को रिसीव करेंगे, उसके बाद हम डेटाबेस में सेव करेंगे उसका url और कैसे हम लोग उसको cloud पे सेव करते हैं वो सब हम इस वीडियो के अंदर करते हैं। नेक्स्ट वीडियो के अंदर हम लोग फाइल को कस्टम वैलिडेटर वैलिडेटर की हेल्प से हम लोग वैलिडेट करेंगे और क्या क्या वैलिडेट करेंगे ध्यान से देखिए। हम लोग वैलिडेट करेंगे उसका रेजोल्यूशन, साथ ही साथ में हम लोग वैलिडेट करेंगे उसका फाइल साइज। हम जितनी फाइल या हम हम चाहते हैं कि हमारी फाइल का साइज इतना हो तो हम उतना ही एक्सेप्ट करेंगे। ओके, चलो भाई वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो इस वीडियो के अंदर सिंपल हम एक फाइल को रिसीव करते हैं। सबसे पहले इस फाइल को यहां से लेके जाते हैं अपने बैकएंड में। तो हमारा फॉर्म जो चल रहा था गाइस, वो हमारा फॉर्म चल रहा था, फॉर्म चल रहा था और फॉर्म में हम लोग यूज करते हैं कॉन्टैक्ट फॉर्म का ऑब्जेक्ट, फॉर्म का डेटा को स्टोर करने के लिए। तो हम लोग आते हैं फॉर्म्स के अंदर, ये रहा contact form and contact form में डेटा को रिसीव करने के लिए हम लोगों ने वेरिएबल्स बना दिए थे एंड हमारे पास प्रोफाइल इमेज थी इमेज को रिसीव करने के लिए and this is not actually profile, हम इसको दे देंगे Contact Image, Contact Image, ठीक है। इस Contact Image में हम लोग कस्टम वैलिडेटर या एक एनोटेशन क्रिएट करेंगे, एनोटेशन क्रिएट करेंगे। तो ये चीज मैं पहले ही आपको बता दे रहा हूँ गाइस, करेंगे जो हमारी फाइल को वैलिडेट करेगा, वैलिडेट करेगा। अब फाइल में क्या क्या वैलिडेट होगा, फाइल के साइज हम लोग वैलिडेट करेंगे एंड फाइल का रेजोल्यूशन, रेजोल्यूशन वैलिडेट करेंगे, ठीक है। सो ये मैंने पहले बता दिया, लेकिन उससे पहले इसमें फाइल आनी भी चाहिए। तो हम लोग फाइल लाने के लिए हम लोग क्या करते हैं, कैन we use, सबसे पहले हम फॉर्म ओपन करते हैं। तो फॉर्म हमारा था ऐड कॉन्टैक्ट के अंदर, यहाँ पे फॉर्म के था। तो हम लोग क्या यहाँ पे अपनी इमेज फाइल जो हमारी थी कॉन्टैक्ट की image file, let's find out, नीचे आ जाते हैं, नीचे आ जाते हैं, नीचे आ जाते हैं and social links, social links के भी नीचे था Contact Image फील्ड एरिया, ये रहा इनपुट एंड इनपुट हमारा है, आप देख सकते हो यहाँ पे टाइप है इसका फाइल, आईडी हटा देते हैं। ओके, सो हम यहाँ पे again data T H and data T H के अंदर हम लोग यूज करेंगे और इसके बाद फील्ड यूज करेंगे एंड फील्ड में हम लोग वही अपने कॉन्टैक्ट फॉर्म के अंदर जो हमारे पास Contact Image नामक वेरिएबल है उसको हम लोग दे देंगे। इसको इस, इसका देने का सिंपल सा मतलब एक है गाइस कि जैसे हम रिफ्रेश करेंगे तो अपने आप से नेम वैल्यू सब चीज़ यहाँ पे आ जाएगा। सो लेट्स फाइंड आउट, एक बार इंस्पेक्ट कर लेते हैं डिटेल को समझने के लिए। एंड आप यहाँ पे देख सकते हो तो हमारे पास नेम आ गया, कॉन्टैक्ट इमेज, एंड नेम से ही डेटा हम लोग फेच करते हैं, ऑब्वियस सी बात है। एंड साथ ही साथ में हमारे पास आईडी भी आ चुकी है। एंड वैल्यू का तो इसमें कोई सेंस नहीं क्योंकि वैल्यू हमें डायरेक्टली इस इमेज में नहीं दिखेगी, ठीक है। चलो तो अब हम लोग यहाँ पे इमेज को सेलेक्ट कर सकते हैं। यस, इमेज को सेलेक्ट सेलेक्ट कर सकते हैं, प्रीव्यू दिखाएंगे। बट हम लोग क्या करेंगे, जब आपने यहाँ पे T data T H field में कॉन्टैक्ट इमेज दे दिया गाइस, तो एक्चुअली इस फील्ड का नाम कॉन्टैक्ट इमेज हो चुका है। और अब हम लोग क्या करेंगे, हम अपने कंट्रोलर में अगर देखें कॉन्टैक्ट कंट्रोलर, तो यहाँ पे जब आपका फॉर्म रिसीव हो रहा है, वो रिसीव हो रहा है फॉर्म आपके कॉन्टैक्ट फॉर्म के अंदर, तो बहुत अच्छी चीज़ होगी कि इसके अंदर अपने आप से इमेज आ जाएगी, ठीक है। सो मैं आपको दिखाता हूँ कुछ, अगर एरर नहीं है, वैलिडेशन लॉजिक हम लोगों ने लिख लिया है तो इसको आप हटा दो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। सो यहाँ पे ठीक है, इमेज हम लोग कहाँ प्रोसेस कर रहे थे, यहाँ पे यूज़र निकाल लिया, यूज़र निकाल लिया तो हम इमेज को प्रोसेस करेंगे। इमेज प्रोसेस करने का कोड यहाँ पे लिखेंगे। एंड सबसे पहले मैं एस आउट मारूंगा, आप लॉगर भी यूज़ कर सकते हो, इट्स डिपेंड, ठीक है, आप लॉगर भी यूज़ कर सकते हो, ठीक है। मुझे सिर्फ लॉग्स देने हैं तो मैं अभी फाइल वगैरह नहीं यूज़ करूंगा, बट एक अच्छा तरीका होता है कि आप लॉगर यूज़ करो, logger dot info. I think हमारे पास लॉगर, लॉगर हमारे पास अवेलेबल नहीं है यहाँ पे, तो लेट मी क्रिएट लॉगर। मैं बार बार सिखाता हूँ आपको कि आपको एक अच्छी प्रैक्टिस हमेशा यूज़ करनी चाहिए। तो हम लोग जो लॉगर यूज़ करेंगे वो यूज़ करेंगे एस एल फोर जे का, जो बाय डिफॉल्ट हमें लॉगर मिलता है, logger, and yes here we go. इसी लॉगर को हम लोग नीचे यूज़ करने वाले हैं। तो लेट्स फाइंड आउट, यहाँ पे हम लोग यूज़ करते हैं लॉगर डॉट इन्फो और हम लिखेंगे यहाँ पे अपनी फाइल की इंफॉर्मेशन। जैसे फॉर एग्जांपल फाइल इंफॉर्मेशन मेशन में हम लोग और सबसे पहले तो मैं यहाँ पे से प्रिंट करने वाला हूँ contact form dot get image, contact image dot get original file name. इससे हमें पता चल जाएगा कि एक्चुअली यहाँ फाइल पहुँच रही है कि नहीं पहुँच रही है, ठीक है। सो लेट्स लेट्स डू, हमारे पास कुछ एरर आ रही है यहीं पे, क्या एरर आ रही है, हाँ देखते हैं देखते हैं। Okay so I think okay so ये गलत इंपोर्ट आ चुका है, इसको हम रिमूव कर देंगे एंड एरर हमारी जा चुकी जा चुकी होगी। एंड एक काम और करेंगे, फाइल को प्रोसेस करने के लिए हम लोग थोड़ी देर के लिए जो कॉन्टैक्ट सेव हो रहा है उस कॉन्टैक्ट सेव वाला जो कोड है उसको हम लोग कमेंट आउट कर देंगे। ये कॉन्टैक्ट सेव कर रहा है, इसको कमेंट आउट कर देंगे, जिससे बार बार हमारा फाइल सेव सेव ना हो जाए या बार बार हमारा कॉन्टैक्ट ना सेव हो जाए। तो हम लोग फाइल जब तक हम लोग ये वाला काम कर रहे हैं तब तक ये कमेंट कर दिया, जिससे हमारा कॉन्टैक्ट फर्जी ना सेव हो, क्योंकि हमें टेस्टिंग तो हर बार करनी होगी, तो हम फर्जी सेव नहीं करना चाह रहे हैं। जब हम ये पूरा फीचर कंप्लीट कर लेंगे उसके बाद इसको अनकमेंट कर देंगे, ये चीज़ याद रखिएगा। चलो यहाँ जाते हैं एंड लेट्स डू, हम क्या करते हैं यहाँ पे कुछ लिख देते हैं, लिख देते हैं एंड लिखते जाओ। अभी इसका भी हम लोग सोल्यूशन देख लेंगे। एंड हम लोग क्या करते हैं, एक इमेज सेलेक्ट करते हैं, ठीक है। सो आई थिंक नंबर मुझे सही डालना पड़ेगा, नाइन एट थ्री नाइन वगैरह। ऐड कॉन्टैक्ट क्लिक करिए एंड आई थिंक कुछ एरर आ रही है अभी भी।
Let's see, console check करो, पता चलेगा, ठीक है। सो आई डोंट नो, <laughs> एक बार क्लियर कर लो। एंड यहाँ पे आ जाते हैं, अगेन हम लोग सेव करते हैं। किस चीज़ में एरर आ रही है? आ, मुझे तो नहीं लग रहा है, ठीक है। सो एरर्स मुझे दिख नहीं रहा है, बट एरर है, ऑब्वियसली बात एरर है, तभी ये मैसेज दिख रहा है एंड तभी ये चीज़ ऐड हो रही थी। क्या चीज़ ऐड हो रही है? ठीक है, ये चीज़ please correct the following error, that means हमारे रिजल्ट में एरर है, ठीक है। तो एक काम करते हैं, जो हम प्रोसेस इमेज को प्रोसेस करने वाला कोड है जो मैं आपको दिखा रहा था, इस कोड को, ओके सो एरर क्यों आ रही है यार, I don't know क्या हमने गलत लिख दिया। नाम, ईमेल, फ़ोन नंबर, एड्रेस, ठीक है, डिस्क्रिप्शन और लिंक डाल दिया मैंने। लिंक को तो आई थिंक डोंट थिंक हम लोगों ने वैलिडेट किया था। इमेज डाल देते हैं, ऐड कॉन्टैक्ट पे क्लिक करते हैं। अभी भी एरर आ रही है, आई डोंट नो क्या एरर आ रही है, जरा हम रिफ्रेश कर लेते हैं एक बार। हर्ष तिवारी, कॉन्टैक्ट नंबर सही से डाल दो यार। हम लोग यस इमेज को सेलेक्ट करो एंड ऐड कॉन्टैक्ट पे क्लिक करो। I don't think error क्या आ रही है यार। अब इस बार ट्रू आ रहा है, इसका मतलब एरर आ रही है। अब एरर क्या आ रही है डोंट नो, ठीक है। So can we identify the errors, हम लोग कंसोल पे चेक कर सकते हैं एरर्स को। लेट्स सी, हाँ, result dot get all errors list मिल जा रही है एंड हम लोग फॉर ईच लूप लगा सकते हैं, ठीक है। हाँ, मैंने सेव कर दिया एरर्स को, लॉगर की हेल्प से यहाँ पे प्रिंट कर दिया है स्ट्रिंग उसकी। लेट्स अब देखते हैं ज़रा, फाइल को चूज़ करते हैं एंड ऐड कर दिया। लेट्स सी क्या एरर आ रही है, अभी हमें पता चल जाएगा। कंसोल पे प्रॉपर तरीके से हम लोगों ने प्रिंट कर दिया था एरर्स को। तो थोड़ा सा इसको फुल स्क्रीन पे कर लेते हैं हम लोग। हाँ, अब थोड़ा आसानी होगी हम लोग को निकालने के लिए। तो हमारे पास कॉन्टैक्ट कंट्रोलर है एंड ये फील्ड एरर है जो कि हमें मिल रही है इमेज कॉन्टैक्ट इमेज के अंदर रिजेक्टेड बिकॉज टाइप मिसमैच हो रहा है। ओके, सो टाइप मिसमैच हो रहा है और ओके, सो टाइप मिसमैच में field to convert string to required multi part properties आप देख सकते हो। ओके ओके ओके, सो ये टाइप मिसमैच हो रहा है, हम लोग भेज कुछ और डेटा आ रहे हैं, मिल हमें कुछ और डेटा आ रहा है। तो हम लोग यहाँ पे आएंगे, सबसे पहले हम इस फॉर्म को मल्टी पार्ट बना देते हैं, ठीक है। सो यहाँ पे आते हैं फॉर्म में एंड इंक टाइप में हम लोग multi part form data click कर देते हैं, so that we can send multi part data type, ठीक है। सो अगेन हम लोग फिर सेंड करेंगे, पहले तो इसको रिफ्रेश कर लो एक बार, ऐड कॉन्टैक्ट पे चले जाओ अगेन, ठीक है।
अगेन इसको भर दो एंड यस ऐड कर दो एंड नॉट वर्किंग 403 मिल रहा है। Okay site problem, what is this actually? Okay so अभी सही आ रहा है, बस हमारे पास देखो मैक्सिमम अपलोड साइज एक्सीडेड आ रहा है। दैट मीन्स हम अभी जो हमारी फाइल की साइज है वो ज़्यादा है, ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, हम थोड़ा कम वाली फाइल्स सेलेक्ट करके देखते हैं, ठीक है। तो हम लोग कम वाली फाइल सेलेक्ट करके देखेंगे। और ओके सो हमारे पास बहुत सारी फाइल्स हैं, हम लोग ये वाली फाइल सेलेक्ट कर लेते हैं, ऐड कर देते हैं। यस, आप देखोगे हमारा फाइल जा चुका है और हम एक्चुअली देखने वाले कि एक्चुअली फाइल का नाम हमारे पास क्या मिला था। तो हम लोग के पास जो मैसेज आया था वो, वो हमें मिला होगा मैसेज, एक बार अपने कंट्रोलर के अंदर देखिए मैसेज हम लोग ने डाला था एग्जैक्टली, एंड यस हमारे पास मैसेज होगा और कॉन्टैक्ट कंट्रोलर से मैसेज होगा, कॉन्टैक्ट कंट्रोलर, एंड यस ये फाइल की इन्फॉर्मेशन है और ये फाइल का नाम है। ये देखो दैट मीन्स हमारे पास फाइल प्रॉपरली आ रही है। फाइल का साइज भी हम कॉन्फ़िगर कर सकते हैं, वो सब चीज़ हम लोग कॉन्फ़िगर करेंगे, प्रॉपर मैसेज वैलिडेशन लगाएंगे तब करेंगे। ओके सो अभी हमारे पास यहाँ पे इन्फॉर्मेशन आ रही है ओरिजिनल फाइल नेम है हमारे, मतलब, मतलब हमारे पास कॉन्टैक्ट फॉर्म के अंदर जो गेट कॉन्टैक्ट इमेज है उसके अंदर हमारे पास इमेज आ रही है, ठीक है। अब इस इमेज को प्रोसेस करने के लिए हमें कुछ ना कुछ कोड लिखना होगा। दैट मीन्स अब हम यहाँ पे फाइल को लिखने के लिए, फाइल को अपलोड करने के लिए हम यहाँ पे कोड लिखेंगे, ठीक है। फाइल को अपलोड करने का कोड, इमेज प्रोसेस मतलब वही है, अपलोड करने का कोड, करने का कोड लिखेंगे। तो हम बनाएंगे, हम बनाएंगे यहाँ पे एक फाइल सर्विस या फिर image service dot upload image, और इसको हम अपनी फाइल दे देंगे। फाइल दैट मीन्स कि हम यहाँ पे बात पास कर सकते हैं contact form dot get contact image हम प्रोवाइड कर देंगे और ये हमें दे देगा स्ट्रिंग ऑफ फाइल URL, ये हमें प्रोवाइड कर देगा। और इस फाइल URL को हम लोग यहाँ पे यूज़ करेंगे, कहाँ पे, ओके सो हम लोग यहाँ पे यूज़ करेंगे और सेव करने से पहले हम लोग contact dot set contact picture और हम फाइल का URL यहाँ पे यूज़ करेंगे। अब मेन चीज़ क्या है गाइस कि हमें एक इमेज सर्विस बनानी है, उसके अंदर एक अपलोड मेथड बनाना है और हमें उसके पैरामीटर में देना है क्या, एक मल्टी पार्ट का data. So let me create, हम यहाँ पर आते हैं एंड सर्विस से राइट क्लिक करते हैं, न्यू पे चलते हैं, क्लास बेसिकली इंटरफेस बनाते हैं क्योंकि हम चाहते हैं कि जो इम्प्लीमेंटेशन हो वो थोड़ा लूजली कपल्ड हो। तो हम बनाएंगे यहाँ पे इमेज सर्विस एंड इसके अंदर एग्जैक्टली वही मेथड होगा। ओके सो हम यहाँ से डायरेक्टली बना सकते हैं क्या, इस पर हमारे पास image service, so let me declare one image service, private image service, image service, and हम क्या करेंगे इसको हम ऑटो वायर लगा देंगे। एंड then हम यहाँ पे अगर आते हैं एंड यहाँ पे हम ऑल्ट सॉरी विंडो की दैट मीन्स कमांड की एंड डॉट दबाते हैं तो क्रिएट अ मेथड एंटर कर दीजिए। ये मेथड आपका क्रिएट हो गया आपके इमेज सर्विस के अंदर, ये देखिए। तो इस तरह से आप मेथड को बना सकते हो, ये भी एक तगड़ा, तगड़ा तरीका है। बट एक्चुअली गाइस क्या है कि अभी तक आपने इसकी इंप्लीमेंटेशन नहीं दी है, आपने इमेज सर्विस की इंप्लीमेंटेशन नहीं प्रोवाइड की, तो हम एक इमेज सर्विस की इंप्लीमेंटेशन देंगे। दैट मीन्स हम एक क्लास बनाएंगे, यहाँ पे इंप्लीमेंटेशन पे राइट क्लिक करेंगे, न्यू क्लास, इसका नाम होगा इमेज सर्विस।
इम्पल, एंड ये सर्विस एक्चुअली इंप्लीमेंटेशन होगा, वैसे बात ये सर्विस होगा तो इसको सर्विस बना देंगे एंड then implement कर रहा होगा ये इमेज सर्विस को। एंड ऑब्वियसली बात है कि ये सारे मेथड्स को ओवरराइट कर रहा होगा। ये देखिए, तो यहाँ पे हमें एक्चुअली इंप्लीमेंटेशन लिखनी है, मतलब यहाँ पे हमें वो कोड लिखना है, वो कोड लिखना है, कोड लिखना है जो इमेज को अपलोड कर रहा हो, इमेज को अपलोड कर रहा हो कहाँ पे, सर्वर पे। सर्वर पे वो AWS पे भी हो सकता है, वो क्लाउडनरी पे भी हो सकता है, डिपेंड करता है क्या आप यूज़ करना चाह रहे हो। एंड रिटर्न कर रहा होगा, रिटर्न कर रहा होगा क्या, रिटर्न कर रहा होगा एक्चुअली URL। ठीक है, कैसे करेंगे, बाय डिफॉल्ट हम ब्लैंक रिटर्न कर देते हैं। बाय डिफॉल्ट हम लोग क्या करते हैं, रिटर्न एक स्ट्रिंग रिटर्न कर देते हैं। अब एक्चुअली हम लोग यूज़ करने वाले क्लाउडनरी, तो क्लाउडनरी के लिए हम क्या करेंगे, और देखिए आप क्लाउडनरी यूज़ कर सकते हो या फिर AWS S3 भी यूज़ कर सकते हो। AWS S3 पे ऑलरेडी मैं वीडियो बना रखा हूँ, तो उसका लिंक मैं नीचे प्रोवाइड करा दूंगा, आप उसको जाकर यूज़ कर लीजिएगा, कोई दिक्कत वाली नहीं। एक एक स्टेप मैंने बता रखा है। तो अब हम यहाँ पे क्लाउडनरी यूज़ करते हैं। अगर आपको AWS use करना है तो आप वाली वीडियो देख लीजिए जाके, आप 101% उसको यूज़ कर पाओगे। बस यहाँ पे इंप्लीमेंटेशन बदलनी है। सो, हम लोग क्या करते हैं, लेट्स गो टू द, हम लोग क्लाउडनरी पे चलते हैं थोड़ा सा एंड डीबग करते हैं। यहाँ पे आते हैं, क्लाउडनरी यूज़ करते हैं हम लोग, यस क्लाउडनरी, इस पर हम लोग लॉग इन कर लेते हैं। यहाँ पे आते हैं and yes log in with Google, sign up with Google कर लीजिए एंड एग्जैक्टली हम लोग साइन अप कर लेंगे। कुछ फ्री चीज़ें मिलेंगी इस पर, कुछ स्पेस फ्री मिलेगा, उसको आप यूज़ करिए सीखने के लिए। फिर जब आपके पास प्रोजेक्ट प्रोडक्शन में ले जाना हो फिर आप पेड यूज़ कर लीजिए, क्या दिक्कत जा रहा है भाई। ठीक है, पैसा देने के लिए रेडी रहिए भाई, सीखने के लिए बहुत सारी चीज़ें फ्री हैं, बट जब आप एक्चुअल यूज़ करोगे तो उसका पैसा पड़ेगा पड़ेगा, उसको फ्री में मत यूज़ करिए। देखिए हमारे पास साइन अप हो चुका है एंड हमें सबसे पहले डिपेंडेंसी चाहिए होगी। सो ये पूछ रहा है, अभी स्किप कर दीजिए सब, I will skip all the things. Yes, so SDK हम यूज़ कर रहे हैं जावा का SDK। So where we get the Java SDK, choose the SDK बता रहा है। सो, मैं क्या करूँगा, देखिए हमारे पास नोड जैसा रिएक्ट एंड NextJS पाइथन है, ऑल SDK पे चलते हैं एंड यहाँ पे I will choose Java, Java SDK, Java quick start है एंड हमें डिपेंडेंसी लगानी है। देखिए हमें डिपेंडेंसी लगानी है Cloudinary HTTP four four and ये सारी डिपेंडेंसी है, dot net Java, dot E N V Java, ये सब चीज़ लगानी है हमें। एंड इन्होंने सब चीज़ बता रखा है कि हमें क्लाउडनरी का एक URL चाहिए होगा ENV के अंदर एंड बहुत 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 चीज़ चाहिए होगी। देन हम क्या कर पाएंगे, इमेज को अपलोड कर पाएंगे with the help of this type of thing. फिर ट्रांसफॉर्म वगैरह कर पाएंगे, काफ़ी चीज़ें हम लोग कर सकते हैं। जावा क्विक स्टार्ट है, Java image and video upload है, इमेज एंड वीडियो को अपलोड कर सकते हैं। ठीक है, सो मैं क्या करता हूँ, चलो हम चलते हैं स्टार्ट में और हमें डिपेंडेंसी एक्चुअली चाहिए Cloudinary HTTP four four की एंड टैगलिब चाहिए अगर आपको डेटा को डायरेक्टली दिखाना है तो। So I will use something like कि भैया हम जो डिपेंडेंसी यूज़ करते हैं वो यूज़ कर लेते हैं हम लोग क्लाउडनरी की एस टी डी फोर वाली डिपेंडेंसी यूज़ कर लेते हैं और I think S T D P four वाले से हमारा काम हो जाएगा। ये वाली डिपेंडेंसी सिर्फ हमें डेटा पहुंचाना है बस, तो ये वाली डिपेंडेंसी लेते हैं। बाकी अगर ज़रूरत पड़ेगी क्लाउडनरी टैगलिब अगर आपको यूज़ करना है तो हम ले लेंगे, अदरवाइज मुझे अभी नहीं यूज़ करना, और ई एन वी फाइल भी हमें यूज़ नहीं करनी। तो हम आ जाते हैं अपने प्रोजेक्ट के अंदर यहाँ पे और अपने पॉम डॉट एक्सएमएल में आ जाते हैं यहाँ पे, एंड सबसे नीचे आऊँगा मैं लैम्बॉक के जस्ट नीचे चिपका दूंगा, ठीक है। एंड then हम लोग अपने मेवन को रीलोड कर लेंगे, अपने आप रीलोड हो जाता है, फिर भी अगर आपको रीलोड करना है तो मेवन पे जाइए, रीलोड प्रोजेक्ट पे क्लिक कर दीजिए। इंटेलिजे अगर आप यूज़ करें तो डायरेक्टली यहीं से रीलोड हो जाएगा, ठीक है। सो I think हमारा काम हो गया। Then finally अब आप देख सकते हो कि कैसे आपको इमेज को अपलोड करना है। यहाँ पे एग्जैक्टली ये लिखा होगा, ठीक है। सो आप यहाँ पे देख सकते हो, ठीक है, डॉट ई एन वी वगैरह है। अपलोड इमेज कैसे अपलोड करना है, आपको यहाँ पे इंफॉर्मेशन एक मैप बनाना है जिसमें file name, unique file name डालना है, ओवरराइट ट्रू कर देना है। एंड then finally आप क्लाउडनरी का ऑब्जेक्ट यूज़ कर सकते हो, Cloudinary dot uploader dot upload, and then आप यहाँ पे अपलोड कर सकते हो, ठीक है। Get image in detail of the image निकालना है तो आप इमेज भी निकाल सकते हो, आप अपनी इमेज को ट्रांसफॉर्म भी कर सकते हो, एग्जैक्टली आपको मिल जाएगा URL. Then आप कोड को रन करके टेस्ट आउट कर सकते हो। ओके, सो हम लोग भी चलते हैं और सर्विस लिखते हैं जहाँ पे हम लोग अपलोड करेंगे, मतलब हम यहाँ पे एक्चुअली कोड लिखेंगे और अगर बीन्स वगैरह की जरूरत है तो हम बीन्स को कॉन्फ़िगर करते हैं। ओके, सो हम लोगों ने यहाँ पे डिपेंडेंसी लगा ली है अपने क्लाउडनरी की, जिसकी हेल्प से हम लोग इमेज को अपलोड करेंगे। तो हमें चाहिए होगा क्लाउडनरी का एक ऑब्जेक्ट, और ऑब्जेक्ट के लिए हम बनाएंगे एक बीन जिसे स्प्रिंग हमें ऑब्जेक्ट प्रोवाइड कर दे। सो हम लोग क्या करेंगे, हम लोग अपने कॉन्फ़िग में चलेंगे, हल्का सा हम लोग क्या करते हैं इसको बड़ा कर लेते हैं एंड कॉन्फ़िग में चलते हैं। सो नीचे कर लो भाई, एंड कॉन्फ़िग में हम लोग एक बना लेते हैं ऐप कॉन्फ़िग, जिसके अंदर कुछ बीन्स वगैरह हम लोग अगर ज़रूरत पड़ेगी तो कॉन्फ़िग करेंगे। तो हम लोग ऐप कॉन्फ़िग नाम से एक क्लास बना लेते हैं और इसको बना देते हैं as a configuration class, not configurable, configuration. इसके अंदर अब हम बीन्स कॉन्फ़िगर कर सकते हैं, ठीक है। अन थोड़ी देर के लिए जब तक हम कोड कर रहे हैं तब तक हम क्या करेंगे, बंद कर देंगे यार, ठीक है। अपने टर्मिनल वगैरह को बंद कर देंगे, दोबारा से रीरन कर लेंगे। बार बार ये रीरन होता रहता है तो बढ़िया नहीं है। यहाँ पे हम क्लाउडनरी का ऑब्जेक्ट कह सकते हैं, बीन कॉन्फ़िगर करेंगे। तो एग्जैक्टली हम कुछ चीज़ें चाहिए होंगी बीन के लिए। सबसे पहले हम एक मेथड बनाते हैं पब्लिक और क्लाउडनरी, क्लाउडनरी एग्जैक्टली यही चाहिए मुझे, एंड क्लाउडनरी, एंड यहाँ से हमें क्लाउडनरी का ऑब्जेक्ट रिटर्न करना है। तो क्लाउडनरी का ऑब्जेक्ट डायरेक्टली रिटर्न कर सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। आप डायरेक्टली यहाँ पे return, return, return new Cloudinary use कर सकते हो बिल्कुल। लेकिन हमें क्या करना है, क्लाउडनरी के अंदर कुछ इन्फॉर्मेशन भी पास करनी है। जैसे आप अगर इस वाले, इस वाले क्लास को देखते हो तो इस वाले क्लास का जो कंस्ट्रक्टर है वो बहुत सारी चीज़ें ले रहा है। क्लाउडनरी URL भी यूज़ कर सकते हो, या फिर हम यहाँ पे एक मैप यूज़ कर सकते हैं जिसमें हम लोग इस क्लाउडनरी की प्रॉपर्टीज़ पास कर सकते हैं। तो हम क्या करते हैं, यहाँ पे एक मैप बना लेते हैं। सपोज हमने बना लिया यहाँ पे एक मैप, मैप, या डायरेक्टली हम यहाँ पे ही डायरेक्टली मैप बना के पास कर सकते हैं ऑब्जेक्ट यूटिल्स की हेल्प से, डॉट एज मैप कॉल करेंगे और यहाँ पे हम मैप्स की वैल्यू पेयर कॉन्फ़िगर कर देंगे। तो सबसे पहले हम कॉन्फ़िगर करेंगे key cloud name exactly, API key exactly, API secret exactly, ठीक है। और ये होगा as object, as object, as map, not object, as map हमें बनाना, तो एज मैप। अब ये की जो लानी है, ये की जो हमारा क्लाउड नेम है, साथ ही साथ में एपीआई की है और सीक्रेट है, ये हमें कहाँ से लाना है, लेट्स फाइंड आउट। इसको हम फाइंड आउट करते हैं, बस हमारा काम हो जाएगा। एक चीज़ और करेंगे, हम इसको अपने मेथड को एट द रेट बीन से एनोटेट कर देंगे, जिससे डायरेक्टली ये बीन हमें मिल जाए, ठीक है। सो कहीं भी हम इसको ऑटो वायर कर सकते हैं। वाह। तो मेन चीज़ क्या है कि क्लाउड नेम, एपीआई की और एपीआई सीक्रेट कहाँ से लाएंगे, लेट्स फाइंड आउट। हम अपने यहाँ पे आ जाते हैं और क्लाउडनरी के कंसोल पे, एंड अगर हम चले डैशबोर्ड पे, तो डैशबोर्ड पे हमें मिल जाना चाहिए यार, कांट लोड क्यों आ रहा है, लेट्स रिफ्रेश, दोबारा से रिफ्रेश कर दें यार। आई थिंक इंटरनेट नहीं चल रहा है, चलना चाहिए हमारा इंटरनेट एग्जैक्टली। तो आपको यहाँ पे देखिए क्लाउड नेम दिख रहा है, इस क्लाउड नेम, एपीआई, एपीआई की, एपीआई सीक्रेट, सब चीज़ आपको मिल रहा है। तो हमें यही तीन चाहिए। एक क्लाउड नेम को कॉपी कर लेते हैं एंड यहाँ पे आते हैं और हम चलेंगे अपने प्रॉपर्टीज़ की फाइल के अंदर। आप एग्जैक्टली आप अपने प्रॉपर्टीज़ फाइल के अंदर आ जाएगा, रिसोर्सेस को ओपन करिएगा एंड ये रहा एप्लीकेशन डॉट प्रॉपर्टीज़ के अंदर। अब मैं यूज़ कर रहा हूँ डेव यहाँ पे, ठीक है। ये फाइल आप खुद से लिखिएगा, इस फाइल को मैं पुश नहीं करूँगा, ये चीज़ याद रखिएगा। इन कॉन्फ़िगरेशंस को आप खुद से करिए, ठीक है। मैं एप्लीकेशन डॉट प्रॉपर्टीज़ तो पुश कर दूंगा, लेकिन इसके अंदर गिटहब कॉन्फ़िगरेशंस नहीं होगा, फेसबुक कॉन्फ़िगरेशंस नहीं होगा। एंड अगेन आपके पास क्लाउडिनरी, क्लाउडिनरी कॉन्फ़िगरेशंस भी नहीं होगा। मैं कमेंट लगा के लिख तो देता हूँ एंड एग्जैक्टली यहाँ पे लिख तो देता हूँ बट होगा नहीं। मैं अपने इस वाली फाइल के अंदर कॉन्फ़िगरेशन करूंगा और ये फाइल हमारी चल रही है, लेकिन ये फाइल आप तक नहीं जाएगी। जो कोड में मैं पुश करूंगा वो उस कोड में ये application dev dot properties file नहीं होगी। सो मैं यहाँ पे कॉन्फ़िगरेशन के आ, मैं यहाँ पे लिख दो भाई क्लाउडनरी या क्लाउडिनरी डॉट सबसे पहले नेम या क्लाउड डॉट नेम और हमारा नाम था, पेस्ट कर दो। ओके, सो आई थिंक हम लोगों ने गलत कॉपी कर लिया था, कॉपी करो एंड देन आके पेस्ट कर दो। ये है हमारा name Cloudinary, then API key and then हमारे पास एक चीज़ और था क्या, यस एपीआई सीक्रेट, इसको हम उठा लेते हैं। ये है हमारा एपीआई की, एपीआई डॉट की और ये है हमारा एपीआई सीक्रेट। आप मेरा मत यूज़ करिएगा, मैं इसको डिलीट कर दूंगा बाद में, ठीक है। तो क्लाउडनरी क्लाउड नेम है, देन एपीआई की, ठीक है, परफेक्ट। अब इसको हम लोग यूज़ करेंगे अपने यहाँ पे जहाँ हमारी क्लास थी यहाँ पे। सो हम लोग यूज़ करेंगे, एक वेरिएबल बनाते हैं private string cloud name, private string API key exactly, private string API secret. इन वैल्यूज़ को मैं नहीं यूज़ करूँगा क्योंकि ये वैल्यूज़ आएंगे कहाँ से, ऑब्वियस बात है ये वैल्यूज़ आने वाली है हमारी अपने प्रॉपर्टीज़ फाइल से। सो प्रॉपर्टीज़ फाइल से वैल्यूज़ लाने के लिए हम एग्जैक्टली यहाँ पे यूज़ करेंगे एट द रेट वैल्यू और exactly cloud name, Cloudinary dot cloud name. तो हम ये वाला की यूज़ करेंगे, ये वाला की इसको कॉपी करिए, स्पेलिंग क्लाउडनरी अगर गलत हो गई तो सही कर लीजिएगा, एंड अपने क्लास के अंदर आ जाएंगे और ये वाला नाम हम यहाँ पे डालेंगे, ठीक है। अगेन अपने एपीआई की के लिए क्लाउडनरी डॉट, ठीक है, अगेन हम एपीआई की वाला जो नाम है वो यूज़ करेंगे, एपीआई की वाला नाम यूज़ करेंगे, ठीक है। यहाँ पे यहाँ से लेकर के यहाँ तक का, yes, and again value and API Cloudinary dot API dot secret, देख लीजिए भाई Cloudinary dot API dot secret, बस, ठीक है। ये कॉन्फ़िगर हो जाएगा और इसके अंदर वैल्यूज आ जाएंगे और ये डायरेक्टली यहाँ पे यूज़ हो जाएगा। यूज़ करने के लिए यहाँ जो स्ट्रिंग्स हैं इनको हम अपने वेरिएबल से चेंज कर देंगे। ये है एक्चुअली क्लाउड का नाम एंड यहाँ पे इस स्ट्रिंग की जगह आ जाएगा एक्चुअली एपीआई की और इस स्ट्रिंग की जगह आ जाएगा एपीआई सीक्रेट, ठीक है। सो here we go, हमारे पास ये चीज़ें आ चुकी हैं। इफ यू वांट तो आप एपीआई की के आगे क्लाउड, क्लाउड या क्लाउडनरी अपेंड कर सकते हो, जिससे पता चले कि ये एपीआई की किस कॉन्फ़िगरेशन की है भाई, क्या किस ऑब्जेक्ट की है। तो ये हमारे पास अब क्लाउडनरी वाला बीन अवेलेबल होगा और क्लाउडनरी वाला बीन अवेलेबल है तो हम अपने सर्विस के अंदर इंजेक्ट कर सकते हैं उसको, एमएस सर्विस के अंदर, एमएस सर्विस सिंपल के अंदर यहाँ पे अगेन बहुत आसानी से हम प्राइवेट क्लाउडनरी, क्लाउडनरी एंड इसको ऑटो वायर कर दिए, या फिर आप कंस्ट्रक्टर बनाना चाहो तो आप कंस्ट्रक्टर बना सकते हो। सॉरी, यहाँ पे आप जनरेट, जनरेट कंस्ट्रक्टर्स चेक कर दीजिए, ओके चेक करिए इसको एंड सिंपली जनरेट ओके कर दीजिए। ओके, सो हमने कंस्ट्रक्टर बना लिया। तो by default spring boot, spring boot का फीचर है कि अगर आप कोई कंस्ट्रक्टर बना लेते हो यहाँ पे तो constructor, constructor injection automatic inject कर देता है वैल्यूज को, तो आपको अलग से इंजेक्शन लगाने की कोई जरूरत नहीं, अलग से कोई एनोटेशन लगाने की जरूरत भी नहीं। अब आप ये समझिए कि क्लाउडनरी के अंदर हमें डेटा मिल चुका है, क्लाउड, क्लाउडनरी के अंदर हमें डेटा मिल चुका है, that means अब हम लोग यहाँ पे एग्जैक्टली कोड कर सकते हैं और इस क्लाउडनरी को यूज कर सकते हैं। और हमारे पास कॉन्टैक्ट इमेज आ ही रहा है, तो हमें क्या करना है, इस क्लाउडनरी को यूज करके इस कॉन्टैक्ट इमेज को अपलोड करना है सर्वर पे, ठीक है। कैसे करेंगे, लेट्स, लेट्स फाइंड आउट। हम यहाँ पे हम लोग सबसे पहले एक एरे बनाएंगे, बाइट की एक एरे बना लेते हैं, जो एक्चुअल हम डेटा निकाल के इस बाइट के एरे में डालेंगे, ठीक है। So byte data is equal to a new byte, और इस बाइट की जो साइज होगी वो हमारे जितना डेटा है उतनी साइज होगी। Contact image dot available, available था, ओके। सो हम क्या करेंगे, एग्जैक्टली कॉन्टैक्ट इमेज से हम सबसे पहले फाइल निकालते हैं, get input stream and then available एग्जैक्टली तो हुआ क्या कि हमारे कॉन्टैक्ट इमेज में जो इनपुट स्ट्रीम है जहाँ से हमें डेटा रीड करना है, उसमें जितने बाइट्स अवेलेबल हैं उतने बाइट की हमारी एक इमेज बन जाएगी, हमारे पास एक एरे बन जाएगी। और यहाँ पे एक एक्सेप्शन आएगा, तो आप क्या करें, इसको आप थ्रो कर लीजिए, चाहे आप हैंडल कर लीजिए। मैं क्या करता हूँ, इसको हैंडल कर लेता हूँ, ठीक है। मैंने ट्राई कैसे हैंडल कर लिया है इसको। ओके, सो इस टू डू को हटा दीजिए, बाद में हमें कुछ मैसेज वगैरह देना होगा तो यहाँ पे हम दे देंगे। तो हमारे पास एक डेटा बन चुका है, डेटा के अंदर, डेटा एक एरे अंदर हमारे एक्चुअली फाइल का कॉन्टेंट आ चुका है। अब हम लोग क्या करेंगे, इस एरे के इस इस डेटा के अंदर कंटेंट डालेंगे। अभी ये ब्लैंक एरे बनी है, बट हमारा इंटेंट ये है कि हम इसके अंदर अपना डेटा डालें। डेटा डालने के लिए हम एग्जैक्टली यूज़ करेंगे, क्या यूज़ करते हैं यार, हम यूज़ करेंगे व्हाट वी कैन डू, हम contact image dot get input stream, हमें स्ट्रीम मिल गई, देन हम रीड है, एक रीड कर सकते हैं और हम लोग एक्चुअली पास कर सकते हैं यहाँ पे अपना डेटा। तो होगा क्या, इस कॉन्टैक्ट इमेज से जो इनपुट स्ट्रीम रीड इनपुट स्ट्रीम हमें मिलेगी उसमें से डेटा रीड होकर हमारे इस वाले एरे में आ जाएगा। तो एक्चुअली डेटा के अंदर हमारा सारा डेटा आ जाएगा। एंड एक बार हमें डेटा मिल जाएगा तो हम क्या करेंगे एग्जैक्टली हम हम यहाँ पे डेटा को अपलोड करेंगे विद हेल्प क्लाउडनरी। तो हम क्लाउडनरी डॉट अपलोडर, ठीक है, अपलोडर हमें मिलेगा इसके हेल्प से, डॉट अपलोड, और हमें यहाँ पे इंफॉर्मेशन पास करनी है। सबसे पहली चीज हमें पास करनी है अपना फाइल का कंटेंट। तो हम एक्चुअली डेटा पास करेंगे, ये हमारा फाइल का कंटेंट है। एंड देन ऑप्शंस में हम यहाँ पे एक मैप पास करेंगे और ये मैप बहुत तगड़ी चीज है। इस मैप के अंदर बहुत सारे ऑप्शंस हम लोग पास कर सकते हैं। देखिए क्या क्या, हम एक ऑब्जेक्ट यूटिल की हेल्प से मैप बनाएंगे, डॉट एस मैप, एंड यहाँ पे हम की वैल्यू पेयर पास कर सकते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल हम यहाँ पास पास कर सकते हैं public ID, public underscore ID, ठीक है। तो हम ओरिजिनल नाम पास कर सकते हैं उस पब्लिक आईडी का, ठीक है, ओरिजिनल नेम पास कर सकते हैं, बट एक्चुअली हम ओरिजिनल नेम नहीं यूज करेंगे इसका, हम ओरिजिनल नेम नहीं यूज करेंगे इसका। हम क्या करेंगे, एक रैंडम नेम या एक रैंडम आईडी बनाएंगे। यहाँ पे हम क्या करेंगे, फाइल नेम, एंड हम एक्चुअली यू यू आई डी से, जो कि हमें जावा डॉट यूटिल से मिल रही होगी U I D, okay so U U I D हम जावा डॉट यूटिल से निकालेंगे, U U I D dot random U I D dot to string, ठीक है। और ये यू आई डी जो जावा डॉट यूटिल से, सो इसको गलत इंपोर्ट मत करिएगा, ये ऑलरेडी पता नहीं क्यों गलत इंपोर्ट हो जा रही है, तो हम इसको सही कर लेंगे, import Java dot util util dot star कर दो यार, ठीक है। और यस, तो हमारा फाइल का नेम आ जाएगा, बट ये फाइल नेम अभी अधूरा है। हम क्या करेंगे, हम फाइल नेम के बाद हमें डॉट पी एन जी वगैरह भी लगाना है, बट सबसे पहले मैं क्या करता हूँ, ट्राई करता हूँ विदाउट पी एन जी, ठीक है। हम डायरेक्टली फाइल का नाम पब्लिक आईडी ये वाली पास कर देंगे, रैंडम आईडी बनाएंगे और वो पास कर देंगे, दैट्स इट, इतना हम करेंगे। अब हमारी फाइल अपलोड हो चुकी होगी, ठीक है, अब हमारी फाइल अपलोड हो चुकी होगी। सो मैं क्या करूंगा, इस फाइल नेम को डायरेक्टली रिटर्न कर सकते हैं, बट फाइल नेम को मैं यहाँ पे रिटर्न नहीं करूंगा। हम एक मेथड लिखेंगे जो हमें url प्रोवाइड करेगी, ठीक है। सो हम अभी डायरेक्टली फाइल का नाम नहीं रिटर्न करेंगे, हम यहाँ पे एक मेथड लिख लेते हैं जो हमें actually file public ID pass करेंगे उसको, और वो हमें url प्रोवाइड करेगी। So let me create one मेथड डायरेक्टली यहाँ भी लिख सकते हो या हम इंटरफेस में पहले लिखते हैं, देन हम लोग यहाँ पे लिखेंगे ना। सो लेट्स डू दैट. हम लोग इमेज सर्विस के अंदर आते हैं, ये रही, एंड यहाँ पे हम एक मेथड बनाते हैं, ये हमें स्ट्रिंग url देगा और इसका नाम होगा get URL from public ID string public ID, ठीक है। और यहाँ पे आके हम लोग वो मेथड ओवरराइट करते हैं। यस यस, ये रहा मेथड और हमें पब्लिक आईडी मिल जा रही है और हम url को रिटर्न करना है। तो एग्जैक्टली बहुत आसान है, हम क्लाउडनरी यूज़ करेंगे डॉट url, ठीक है। इसको चैनिंग की तरह लिखते हैं, हम लिखेंगे डॉट url फिर डॉट एंड देन हमारे पास देखो जनरेट ऑप्शन है या हमारे पास एक ट्रांसफॉर्मेशन ऑप्शन है, एंड देन ट्रांसफॉर्मेशन के अंदर हमें पास करना है बहुत सारी चीज़ें, बट मैं बताऊंगा। देन हमारे पास एक जनरेट ऑप्शन आई थिंक, या जनरेट से पहले हमारे पास विड्थ और हाइट है, ठीक है, ना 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 ना, ठीक है। हमारे पास ट्रांसफॉर्मेशन के अंदर अपनी ट्रांसफॉर्मेशन पास कर देंगे एंड फाइनली हमारे पास यहाँ जनरेट ऑप्शन होना चाहिए। लेट्स फाइंड आउट, हाँ जनरेट एंड देन हम अपनी पब्लिक आईडी पास कर देंगे, इतना काम करेंगे, ठीक है। और ये हमें क्या कुछ रिटर्न करेगा, लेट्स फाइंड आउट। आई थिंक हमें यहाँ पे कुछ ऑब्जेक्ट्स पास करने हैं। यहाँ पे जरा जनरेट, यहाँ ट्रांसफॉर्मेशन में हम लोग पास करते हैं एक नया ट्रांसफॉर्मेशन, और एग्जैक्टली इस ट्रांसफॉर्मेशन में हम लोग बहुत सारी चीज़ पास कर सकते हैं। अपनी विड्थ पास कर सकते हैं कि हमारी इमेज की विड्थ कितनी होनी चाहिए, ठीक है। तो ये सब डायनेमिक रख सकते हैं, सब चीज़ डायनेमिक रख सकते हैं, बट फिलहाल मैं विड्थ पास कर देता हूँ तीन सौ बाय या पाँच सौ बाय पाँच सौ और हाइट पाँच सौ, ये सब डायनेमिक आप रख सकते हो, ठीक है। एंड क्रॉप वगैरह भी आप पास कर सकते हो, क्रॉप आप यहाँ पे फिल पास कर सकते हो। तो ये हमें url दे देगा, एक्चुअली इस वाली इमेज का url, इस वाली पब्लिक आईडी का url दे देगा। और यही चीज़ मैं यहाँ पे रिटर्न करूँगा, मैं यहाँ पे यूज़ करूँगा इस वाले मेथड का get URL from public ID, और हम लोग पब्लिक आईडी पास करेंगे जो कि हमारे पास फाइल नेम है, बस दैट्स इट, हमारा काम हो जाएगा, ठीक है। So this is actually file name, उसका हम लोग पब्लिक आईडी पास कर रहे हैं। इन केस अगर कोई एक्सेप्शन आती है तो ऑब्वियस सी बात है, लेट सपोज कि फाइल अपलोड नहीं हो पाई, या हम लोग क्या करते हैं, अगर फाइल अपलोड नहीं आई तो हम url में नल रिटर्न कर देंगे, यहाँ से ब्लैंक या नल रिटर्न कर दो, ठीक है। और अगर फाइल अपलोड हो गई तो यहाँ से हम रिटर्न करेंगे। अच्छा एक चीज़ और बता दूँ गाइस कि अगर यहाँ पे कोई एक्सेप्शन आ जाएगी तो ये एक्सेप्शन चलेगा, तो हम यहाँ पे रिटर्न कर सकते हैं, यस, ठीक है। सो हमारा फाइल अपलोड हो जाएगा, अपलोड इमेज कॉल करेंगे और एक एक इमेज पास करेंगे, हमारा ऑब्वियस बात है अपलोड हो जाएगा इमेज और हमें मिल जाएगा url, url मिलेगा इसकी हेल्प से। तो मैं एक काम और करूंगा, ये जो डायनेमिक वैल्यूज़ है, ये जो स्टैटिक वैल्यूज़ हैं, उनको मैं हार्ड कोड नहीं करूंगा, अपने ऐप कॉन्स्टेंट्स के अंदर जाएंगे, क्योंकि हम लोगों ने ऐप कॉन्स्टेंट्स बना रखा है। सो हेल्पर के अंदर चलते हैं, let's find out where is a helper. ये रहा हेल्पर, ओपन कर लो, ऐप कॉन्स्टेंट्स को ओपन कर लो। और हमें चाहिए, क्या चाहिए, एक चाहिए integer value, public static final इंटीजर हमारे पास contact image contact image width हम यूज़ करेंगे 500, देन अगेन हाइट भी 500 यूज़ करेंगे एंड हमारे पास फिल जो है पब्लिक स्टैटिक फाइनल और string crop contact image crop contact contact image और बाय डिफॉल्ट ये हमने लिया था फिल। अब हम इन कॉन्स्टेंट्स को यूज़ करेंगे, ना कि चीज़ यूज़ करेंगे डायरेक्ट। हम यहाँ पे यूज़ करेंगे ऐप कॉन्स्टेंट्स डॉट विड्थ, ठीक है, एंड यहाँ पे again app constants dot height and again जिसे हम डायरेक्टली एक जगह ही चेंज कर पाए, ऐप कॉन्स्टेंट्स डॉट क्रॉप, ठीक है। अगेन अब हम इसको टेस्ट करेंगे। सो टेस्ट करने के लिए अगेन हम चलेंगे अपने कंट्रोलर के अंदर, contact controller, contact controller and हम लोग इमेज सर्विस यूज़ करेंगे अपलोड करने के लिए इमेज को। सो लेट्स डू दैट। बहुत आसान, नीचे आ जाओ, नीचे आ जाओ। यहाँ पे हम लोग इमेज अपलोड कर रहे थे, इमेज प्रोसेस करेंगे। ये देखिए कहीं हम लोग लिखा था, ये देखिए image service dot upload image और हम पास कर दे रहे हैं यहाँ पे get contact image. Exactly image मैंने निकाली एंड अपलोड इमेज को दे दिया। अपलोड इमेज ने क्या किया, इमेज को अपलोड किया होगा सर्वर पे, जो हमने कोड लिखा है वो कोड चलेगा एंड देन हमें url मिल जाएगा, वो url हमने यहाँ पे पिक्चर में सेव कर दिया। लेट्स डू दैट. और हम लोग अब क्या करते हैं, इस सेव वाले सर्विस को कमेंट आउट कर देते हैं या कमेंट सेव कर दो एंड यस अब हम लोग रन करेंगे। कुछ दिक्कत होगी तो सॉल्व करेंगे भाई, क्या दिक्कत है। देखेंगे यहाँ पे इमेज आ रही कि नहीं आ रही। यहाँ पे आ जाते हैं, सबसे पहले लॉग आउट कर लेते हैं। ओके, कुछ दिक्कत आ गई, रिफ्यूज। ओके, हम लोगों ने आई थिंक सर्वर अपना बंद रखा है, कर रखा है, तो हम लोग रन कर लेते हैं। यस, मैंने रन पे क्लिक कर दिया एंड यस, थोड़ा सा हम लोग कंसोल भी चेक कर लेते हैं। इफ़ वी वांट, रिफ्रेश कर लो, लॉग आउट हो चुका है, लॉग इन करेंगे और हम लॉग इन हो चुके हैं। कॉन्टैक्ट के अंदर आ जाएंगे। एग्जैक्टली हम यहाँ पे कॉन्टैक्ट ऐड करते हैं, Shruti A B C at the rate Gmail dot com, phone number डाल देते हैं, ठीक है। दिस इज कॉन्टैक्ट या कह सकते हो testing for image, image and finally यहाँ पे दिस इज टेस्टिंग डिस्क्रिप्शन। मैंने बताया था इनमें आप वैलिडेशंस लगा सकते हो एंड देन अगेन आप लिंक्स डाल दीजिए एंड अगेन इमेज यहाँ पे यूज़ करिए, कोई भी इमेज यूज़ करिए। लेट्स सी कि हम लोग ये एप्पल यूज़ करते हैं एंड यस ऐड करते हैं एंड थोड़ा सा टाइम ले रहा है। Yes, you have successfully added a new contact. And सबसे पहले एग्जैक्टली हम यहाँ पे डेटाबेस में देख, देखते हैं कि हमारा इमेज या कॉन्टैक्ट आ चुका है कि नहीं आ चुका। डेटाबेस देखते हैं एंड एस देखते हैं एंड अगेन टेबल्स देखते हैं, अगेन कॉन्टैक्ट्स को देखेंगे and yes this is testing image. ये वाला कॉन्टैक्ट हम लोग ने अभी ऐड किया है, डिस्क्रिप्शन है हमारे पास, ईमेल है, फेवरेट है, हैंडलिंग URL है, नेम है, फ़ोन नंबर है। और आप देख सकते हैं यहाँ पे इमेज आ चुकी है। ये इमेज, ये प्रोफाइल इमेज हमारी बन के आई है, ठीक है, क्लाउडनरी से बन के आई है ये इमेज। ओके, सो क्या ये इमेज हम एक्सेस कर सकते हैं? लेट्स फाइंड आउट, सेव कर लेते हैं या हम लोग डायरेक्टली आ जाते हैं यहाँ पे एंड इसको हम लोग रन करते हैं एंड आप देखते हैं। ओके, सो यहाँ पे हम इमेज को एक्सेस नहीं कर पा रहे हैं डायरेक्टली, कोई इशू नहीं, हम लोग देखते हैं क्यों नहीं एक्सेस कर पा रहे हैं भाई। 404 नॉट फाउंड आ रहा है, लेकिन हम लोग अगर अपने डैशबोर्ड पे आते हैं, मीडिया एक्सप्लोरर पे चलते हैं, हमारी इमेज यहाँ पे आनी चाहिए। सो, आप देखो यहाँ पे हमारे पास एक इमेज आ चुकी है। इसको थोड़ा सा हम लोग इस तरफ से देखते हैं। हम्म, ये देखिए एप्पल डॉट पी एन जी आ चुकी है एंड इसको बस हम एक्सेस नहीं कर पा रहे हैं, ठीक है, एक्सेस नहीं कर पा रहे हैं, क्यों नहीं एक्सेस कर पा रहे हैं इसको भी हम लोग देखेंगे। टेंशन बिल्कुल भी मत लीजिए, ठीक है। फाइव बाई फाइव नहीं एक्सेस कर पा रहे हैं, लेट्स सी कि three by three hundred access कर पा रहे हैं कि नहीं एक्सेस कर पा रहे हैं। ओके सो लेट्स सी, ये फाइव है ना, हाइट फाइव थी, three by three by three hundred भी नहीं एक्सेस कर पा रहे हैं। एंड क्रॉप जो हम लोग ने यूज़ किया था वो यूज़ किया था फिल, ठीक। और ये हमारी इमेज की पब्लिक आईडी है। पब्लिक आईडी हमारे पास पता कहाँ से चल रही है, ज़रा इमेज को ओपन कर दें। एग्जैक्टली एसेट आईडी है हमारे पास एंड पब्लिक आईडी हमारे पास ये पब्लिक आईडी चेंज नहीं हुई क्या? पब्लिक आईडी चेंज नहीं हुई है। ओके सो लेट्स सी, अगर हम यहाँ पे चलते हैं, पब्लिक आईडी एप्पल डॉट पी एन जी करते हैं, एप्पल डॉट पी एन जी, ना ना एप्पल डॉट पी एन जी भी तो नहीं चल रहा है। पब्लिक आईडी अगर हम एक्सेस करते हैं ना, एक्सेस होना चाहिए था इससे, नहीं एक्सेस हो रहा है। ओके सो देखते हैं भाई एक्सेस क्यों नहीं होगा। ओके सो आई थिंक हमें इमेज की जो पब्लिक आईडी हम लोग दे रहे हैं उसको यहाँ पे कुछ ध्यान से उस पब्लिक आईडी को हमें देखना पड़ेगा कि एक्चुअली पब्लिक आईडी को हम कैसे बना रहे हैं। एक बार अगर हम पब्लिक आईडी बनाना आ गया तो आई थिंक हमारा सारा काम हो जाएगा कि एक्चुअली हम कैसे काम कर रहे हैं, कैसे नहीं काम कर रहे हैं। तो पब्लिक आईडी बनाना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। पब्लिक आईडी अगर एक बार बन गया तो हमारा काम हो जाएगा, पब्लिक आईडी नहीं बनेगा तो प्रॉब्लम होगी। सो आई थिंक एक बार हम लोग देखते हैं भाई पब्लिक आईडी क्यों नहीं गई, सेव नहीं हुई। थोड़ा सा हम लोग डीबग करना पड़ेगा। हम लोग चलते हैं अपने इमेज सर्विस के अंदर जहाँ इंप्लीमेंटेशन है एंड यहाँ पे आते हैं एंड लेट्स फाइंड आउट कि ओके सो आप देखो पब्लिक आईडी में हम लोगों ने ओरिजिनल पब्लिक ओरिजिनल फाइल का नाम यूज़ कर लिया, बट हम लोग क्या करेंगे इसको हटा के हम लोग यूज़ करेंगे फाइल नेम, ठीक है। सो आई थिंक अगेन हम लोग क्या करते हैं, अगेन अपने डेटाबेस से ये कॉन्टैक्ट हटा देते हैं। So let's delete this contact from the DB and save, exactly save हो जाएगा। अगेन हम ऐड करते हैं ज़रा कॉन्टैक्ट को एंड हम लोग सर्वर से भी इस फाइल को हटा देते हैं। लेट्स डिलीट दिस फाइल. तो बैक आ जाओ, राइट क्लिक करो एंड डिलीट कर लो। ओके सो जस्ट डिलीट हो चुकी है फाइल।
एंड हम लोग क्या करते हैं, आज दोबारा से अपलोड करते हैं, फिर कुछ इन्फॉर्मेशन हमें और अपलोड करनी मैं बताऊंगा। हर्ष तिवारी फ़ोन नंबर में हम लोग अपना नंबर डाल दें। This is testing photo, this is testing description, ठीक है। एंड इमेज को सेलेक्ट करते हैं, ओके वन इस बार सेलेक्ट करेंगे एंड अपलोड कर देंगे। ओके सो यहाँ पे कुछ कह रहा है, देखिए और क्या इशू आ गया, कंपाइलेशन में दिक्कत आ गई। <laughs> I think हम लोगों ने ध्यान नहीं दिया एग्जैक्टली, यहाँ पे कंपाइलेशन में दिक्कत है, एक ब्रैकेट हम लोगों ने मिस कर दिया है, ठीक है। अगेन आके हम लोग रीलोड करते हैं, रीलोड कर लो, कंटिन्यू करो एंड थोड़ा सा टाइम लगेगा, अपलोड हो जाएगा बिल्कुल सही। एंड इस बार जो URL बन रहा है गाइस, let's refresh, refresh कर लिया मैंने। आ, ये वाला URL जो बन रहा है, I think her this is second contact नहीं था, हम लोग का जो डिस्क्रिप्शन था, एड्रेस था, this is testing photo, ये वाला था, उसका जो एक्चुअली पिक्चर कॉन्टैक्ट बन रहा है, इस पिक्चर कॉन्टैक्ट को मैं कॉपी करूंगा एंड एक्सेस करने की कोशिश करूंगा यहाँ पे। अगर ये एक्सेस हो रहा है that means हमारा काम हो रहा है। यस, आप देखो आप एक्सेस कर पा रहे हो। ओके सो हमारा I think ये पुराना है, नई वाल नई वाली आईडी एक्सेस कर दें, नई वाली, इसको कॉपी करो और इसको एक्सेस करने की कोशिश करो, पुराना वाला तो एक्सेस ही होगा। एंड यस, लेकिन लेकिन यस एक्सेस हो रहा है आईडी के थ्रू, ठीक है। अब इसमें क्या किया हम लोगों ने, हम लोगों ने जब URL बनाया उस URL को डायरेक्टली सेव कर दिया, जिसमें हमारे पास 500 और 500 हाइट विड्थ इसकी है। मैं एक काम करता हूँ, पब्लिक आईडी भी सेव कर देता हूँ अपने इस इमेज की। पब्लिक आईडी भी सेव करूँगा तो मैं एक अपने कॉन्टैक्ट के अंदर, कॉन्टैक्ट कॉन्टैक्ट एंटिटी के अंदर यहाँ पे एक मैं और फील्ड बनाऊंगा, that is actually private string cloud Cloudinary और इमेज पब्लिक आईडी, ठीक है। तो ये एक्चुअली इसलिए हमने बना दिया जिससे कि हम अगर चाहें फ्यूचर में तो अगर दोबारा से ट्रांसफॉर्मेशन करना चाह रहे हैं तो ट्रांसफॉर्मेशन, क्योंकि हमारे पास हार्ड कोडेड URL database के अंदर ऑलरेडी सेव्ड सेव्ड है, बट फिर भी हम क्लाउडनरी इमेज पब्लिक आईडी इसलिए रख रहे हैं कि फ्यूचर में अगर चाहते हैं तो दूसरे टाइप का URL बनाना तो हम URL बना सकें, ठीक है। एंड फाइनली हम लोग क्या करेंगे, अपने डेटाबेस के अंदर इमेज की पब्लिक आईडी ले लेंगे। सो डेटाबेस के अंदर पब्लिक इमेज की पब्लिक आईडी कैसे सेव करेंगे, हमें रिटर्न करना पड़ेगा भाई नेम के साथ साथ public ID I think return करना पड़ेगा। हाँ, ये जो URL है उसके साथ साथ पब्लिक आईडी भी, पब्लिक आईडी भी हमें चाहिए होगी। तो हम लोग एक काम कर दें, what we can do कि हम लोग ये जो रैंडम आईडी जनरेट कर रहे हैं फाइल का नाम, इस फाइल का नाम हम अपने कंसोल से ही भेजेंगे। यहाँ पे यहाँ से हटा दो, सॉरी सेव, इसको तो फाइल नेम रहने दो, बस ये जो कोड हम जनरेट कर रहे हैं, ठीक है, ये जो कोड, ये जो ये जो कोड, ये जो रैंडम फाइल नेम जनरेट कर रहे हैं, इसको हम अपने ब्रैकेट में ही ले लेंगे। यहाँ पे हम इमेज के साथ साथ हम लोग यहाँ पे फाइल नेम हम लाएंगे पैरामीटर के अंदर। एंड ऑब्वियसली बात हमने अपने इम्प्लीमेंटेशन में चेंज किया तो हमने हमें अपने यहाँ भी चेंज करना होगा।
File name is basically is basically a public ID, ठीक है। एंड then हम लोग क्या करेंगे, आ जाएंगे अपने कॉन्टैक्ट जहाँ कंट्रोलर है एग्जैक्टली यहाँ पे। Okay, so this is a controller जहाँ पे हम अपने इमेज को यस यहाँ पे अपलोड करा रहे हैं। तो हम एक्चुअली यहाँ पे जो फाइल नेम अपनी पब्लिक आईडी क्रिएट करेंगे एंड वो आएगी यू यू आई डी से dot random U I D dot to string, ठीक है। एंड अगेन इंपोर्ट गलत हुआ होगा, I know, क्योंकि ये जो है वो इंपोर्ट हो रहा है जावा डॉट यूटिल से। एंड ये फाइल नेम हम पास करेंगे यहाँ पे, कहाँ गया कहाँ गया कहाँ गया, नीचे होगा, यस। इमेज के बाद हम लोग ये फाइल नेम यहाँ से पास करेंगे, यस ये रिव्यू। और इसी फाइल नेम को url जब हमें मिलेगा, यहाँ पे url जब मिला तो हम contact dot set image public ID और हम फाइल नेम ही हमारी जो है पब्लिक आईडी है। तो हमने दोनों चीज़ें सेव कर ली हैं, एज पर रिक्वायरमेंट हम काम कर लेंगे, एज पर रिक्वायरमेंट हम काम कर लेंगे, ठीक है। सो एग्जैक्टली हमारा सारा काम हो जाएगा। लेट्स सी, हम लोग कॉन्टैक्ट ऐड करते हैं। Let's again add Harsh, email ID, this is new contact with image, image and this is testing description. यहाँ पे हम लोग सजेशन ब्राउजर से ले लेते हैं भाई एंड फाइल चूज़ कर दें। और फाइल में इस बार मैं अपनी फाइल चूज़ करता हूँ एंड ऐड कॉन्टैक्ट कर देता हूँ। हम्म, थोड़ा सा टाइम लगेगा, ऑब्वियसली बात सर्वर साइड पूरा काम हो रहा है। कॉन्टैक्ट ऐड हो चुका है। लेट्स सी कि हमारे पास कॉन्टैक्ट आ गया कि नहीं आ चुका। सो यस, रिफ्रेश करते हैं एंड क्लाउडरी पे हमें दिख जाएगा कि एक्चुअली हमारे पास आया कि नहीं। So here we go, yes, ये इमेज है जो एक्चुअली हमने अपलोड की है। इसका साइज वाइज सब चीज़ दिख रहा है, ठीक है। बाय डिफॉल्ट ये सब चीज़ दिखा रहे हैं कि आपको कैसे निकालना है, एपीआई वगैरह, ठीक। पब्लिक आईडी पास कर सकते हैं, यहाँ पे हमें रिस्पॉन्स वगैरह मिल जाएगा, ठीक है। इसको भी हम यूज़ कर सकते हैं, थोड़ा सा पढ़ाई करके हम सब सब चीज़ और हैंडल कर सकते हैं। बट हम उस अपना देखेंगे डेटाबेस की, एक्चुअली डेटाबेस के अंदर हम जो चाहते हैं url के साथ साथ पब्लिक आईडी आया है कि नहीं आया। So I think this is testing photo and picture है हमारे पास ये, ठीक है, एग्जैक्टली पिक्चर आ रही है। साथ ही में हमारे पास पब्लिक आईडी आ रही है, दैट मीन्स ये वाला कॉन्टैक्ट है। अगर इसके पिक्चर को हम लोग यहाँ पे कॉपी कर दें, कंट्रोल ए कर लो, कंट्रोल सी कर लो, एंड यहाँ पे हम लोग एंड हियर वी गो, हमारी इमेज मिल जाएगी जो कि 500 बाई 500 की है और क्रॉप हमारा फिल है, ठीक है। सो इस तरह से हम इमेज को अपलोड कर पा रहे हैं। बस अगर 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 बाई चांस अगर इन केस इन केस ध्यान रखिएगा, इन केस अगर आपको ये इमेज अपलोड करानी है, ये इमेज अपलोड करानी है अमेज़न पे, तो बस आप सर्विस की इंप्लीमेंटेशन बदल दीजिए, इस मेथड की इंप्लीमेंटेशन चेंज कर दीजिए, जो अपलोड वाली, अपलोड इमेज वाली इंप्लीमेंटेशन है यहाँ पे, इस वाले मेथड की इंप्लीमेंटेशन बदल दीजिए। आपको मल्टी पार्ट फाइल मिल रहा है, इमेज का नाम मिल रहा है, और इसकी इंप्लीमेंटेशन दे दीजिए भाई, url निकालने का अलग मेथड होगा। ओके, नाउ अब हम लोग लास्ट चीज़ इस वीडियो के लिए करने वाले हैं। हम लोग एग्जैक्टली यहाँ पे हम कोई फाइल चूज़ कर रहे हैं तो उसका मैं दिखाने वाला हूँ प्रीव्यू, प्रीव्यू दिखाने वाला हूँ। उसके लिए मैं क्या करूँगा, एक अब इसके बाद हमें javascript वगैरह कुछ चाहिए होगा, javascript में बहुत सारा काम करना पड़ेगा, तो ये सारे हम जावा की चीज़ें बंद कर देते हैं और यहाँ पे हम एक्चुअली ऐड कॉन्टैक्ट के अंदर लिखेंगे javascript। ठीक है, इसको हम लोग आ जाते हैं, इसमें हम लोग लिखने वाले हैं javascript। ठीक है, सो javascript हम यहाँ पे लिख सकते हैं, ये स्क्रिप्ट के अंदर javascript लिख सकते हैं। ठीक है, मैं वही काम करूँगा, यहाँ javascript लिख दूंगा काम करने के लिए। तो हमारे पास इमेज टैग कहाँ गया, ये रहा, I think exactly check box है, ये रहा इमेज। मैं क्या करूँगा, इसके जस्ट नीचे एक इमेज टैग लगा दूंगा और यहाँ पे एक इसकी आईडी दे दूंगा, इसका नाम दे दूंगा, आईडी या क्लास भी दे सकते हो, इट्स डिपेंड्स कि आप क्या देना चाह रहे हो। हम यहाँ पे इसका क्लास दे दो यार, चलो, या फिर आईडी दे दो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, आईडी दे देंगे और इसका नाम होगा अपलोड इमेज प्रीव्यू। ठीक है, और इस बाय डिफ़ॉल्ट इसके अंदर कुछ होगा नहीं, बाय डिफ़ॉल्ट कुछ भी नहीं होगा इसके अंदर, क्योंकि ऑब्वियस ही बात है कि जब आपने सेलेक्ट नहीं किया होगा इमेज को, उस केस में तो हमें कुछ दिखाना ही नहीं है, उस केस में कुछ भी नहीं दिखाना है, तो उस केस में हम कुछ नहीं डालेंगे। लेकिन, लेकिन ध्यान से देखिएगा, लेकिन जब आप सेलेक्ट कर लोगे उस केस में हमें एक ऐसा javascript चला रहा है जो इमेज को लोड करे और इस वाले इमेज टैग के अंदर इमेज को प्लेस कर दे बाय डिफॉल्ट। मतलब कितनी तगड़ी चीज़ हो गई। ठीक है, इमेज को अपने आप से प्लेस कर दे, आपको कुछ करने की ज़रूरत भी ना पड़े। ठीक है, सो मैं क्या करूँगा एग्जैक्टली, हम लोग इसकी भी एक आईडी है, उसकी आईडी तो हमारे पास कॉन्टैक्ट इमेज ही है, कॉन्टैक्ट इमेज ही है, तो हम सेव करेंगे और हम यहाँ पे javascript लिखने वाले हैं। So how we can do that, क्या हम जो javascript लिख रहे हैं वो एग्जीक्यूट हो रहा है? यहाँ पे एग्जीक्यूट होगा परफेक्टली, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। लेकिन हम चाहते हैं कि हम, हमारे पास एक स्टैटिक के अंदर जेएस के अंदर एक और फाइल हो। एक तो ये हमारे पास फाइल है डार्क थीम, एक फाइल हम बनाने वाले हैं, एक फाइल बनाने वाले हैं admin dot J S, admin dot J S, और ये फाइल चलेगी हमारे एडमिन यूज़र के लिए। ये फाइल एग्जीक्यूट होगी एडमिन यूज़र के लिए, जो लॉगिन नहीं है उसको ये फाइल नहीं दिखेगी। और उस फाइल को क्या हम यहाँ पे इंक्लूड कर सकते हैं, लेट्स सी दैट. हम लोग यहाँ पे स्क्रिप्ट अगर लिख सकते हैं तो बहुत अच्छी बात है। S R C slash static, static को लिखने की ज़रूरत है, आई डोंट थिंक स्टैटिक को लिखने की ज़रूरत पड़ेगी मुझे, डायरेक्टली हम एक्सेस कर सकते हैं। स्टैटिक तो हमारा पब्लिकली एक्सेसिबल ही है। एग्जैक्टली हम यहाँ पे J S slash admin dot J S save करेंगे एंड रीलोड करेंगे, चेक करेंगे एंड हम इंस्पेक्ट करते हैं, कंसोल पे आते हैं एंड स्क्रिप्ट लोडेड आ रहा है, बट हमें चाहिए था क्या, एडमिन डॉट जे एस इसको नहीं मिला है। एग्जैक्टली एडमिन डॉट जे एस नहीं मिला, नॉट फाउंड आ रहा है admin dot J S. Let's see, Okay, let's see, slash J slash admin dot, URL गलत बन रहा है, देखो आप slash J user slash contact slash बन रहा है। एक बार हम बेस चेक करते हैं, बेस में कैसे हम लोगों ने जे एस स्क्रिप्ट्स लगा रखी हैं, exactly slash J slash. Okay, so यहाँ पे हम लोग यूज़ करेंगे data, data T H S R C, S R C save करेंगे एंड अगेन रिफ्रेश करेंगे एंड यस एडमिन यूज़र आ चुका है। ओके, सो हमारी स्क्रिप्ट चल रही है और हम अपने स्क्रिप्ट के थ्रू ही सारा काम करने वाले हैं, बस आप देखते जाइए, ठीक है। हम क्या करेंगे, अपने एडमिन के अंदर आएंगे और यहाँ पे, यहाँ पे हम लोग देखते रहिए बस आप। हम लोग सबसे पहले उस टैग को सेलेक्ट करेंगे। एक काम करते हैं, इसकी आईडी दूसरी लिखते हैं क्योंकि हम चाहते हैं कि हम इसको कहीं और, इस फंक्शन को कहीं और भी यूज़ कर पाएंगे। तो हम अपने इमेज को, जो हमारी ये वाली इमेज है ना, ये वाली इमेज फेवरेट के ऊपर ये, इसकी आईडी मैं बदलना चाहता हूँ। Let me change the ID, image file input, image file input. हम कहेंगे जब ये इमेज फाइल इनपुट चेंज हो रही है तो हम actually document dot query selector use करेंगे और हम यहाँ पे एट द रेट इमेज, क्या लिखा था भाई हम लोगों ने, image file input, image underscore file underscore, ठीक है, हमें मिल जाएगा ऑब्जेक्ट हमारी इमेज का। और हमें ऑब्जेक्ट मिलेगा तो हम लोग क्या कर सकते हैं, हम लोग उस पर लगा सकते हैं इवेंट लिसनर। तो हम यहाँ पे डॉट ऐड इवेंट लिसनर लगा देंगे और हम कौन सा इवेंट, चेंज इवेंट लिसनर लगाने वाले हैं एग्जैक्टली, ठीक है। हम लोगों ने इवेंट चेंज इवेंट लिसनर लगा दिया कि भैया अगर फाइल आप चेंज कर रहे हो तो हमारा ये फंक्शन एग्जीक्यूट हो जाएगा, और अगर ये फंक्शन एग्जीक्यूट हो जाएगा तो हम करेंगे क्या, देखते जाइए, हम लोग इस फंक्शन के अंदर बहुत सारा काम करेंगे। ऑलरेडी ये बता रहा है, ऑलरेडी ये बता रहा है, ऑलरेडी ये बता रहा है। तो हम लोग एग्जैक्टली एक वेरिएबल लेंगे जिसके हिसाब से हम लोग फाइल को फेच करेंगे, एक वेरिएबल लेंगे जिसके हिसाब से हम लोग फाइल को फेच करेंगे, ठीक है। या फिर आप एक फाइल रीडर बना सकते हो। आप ये देखिए, हम लोगों ने exactly event dot target dot files zero, first file मैंने यहाँ पे निकाल ली इवेंट टारगेट की, एंड उसको हमने एक वेरिएबल इसमें रख दिया। चाहते तो आप यहाँ पे लेट भी ले सकते थे, आपकी मर्जी, चाहते तो आप इसको भी लेट ले सकते थे। देन हमने एक ऑब्जेक्ट बना लिया, फाइल रीडर का ऑब्जेक्ट बना लिया, एंड हमने कहा रीडर डॉट ऑन लोड, जैसे एक लिसनर हम लोग ने एक फंक्शन लगा दिया कि जैसे रीडर का ऑन लोड चले, ऑन लोड होगा, इवेंट होगा, ये वाला फंक्शन एग्जीक्यूट हो जाएगा, ठीक है। और हम जैसे reader dot read data as URL करेंगे और फाइल पास करेंगे, अपने आप से ऑन लोड चल जाएगा। तो हम लोग इसमें क्या करेंगे, हम लोग यहाँ पे document dot get element by I D और एलिमेंट उस प्रीव्यू वाले इमेज टैग की आईडी पास करेंगे। तो आप सेलेक्टर भी यूज़ कर सकते थे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। हम लोग आईडी पास कर देंगे अपने इस वाले प्रीव्यू की, यस इसकी।
सेव कर लो और आईडी यहाँ पे पेस्ट कर दो, ठीक है। तो जब भी आप सेलेक्टर यूज़ करते हो क्वेरी सेलेक्टर, तो आपको यहाँ पे हैश पास करना होता है। लेकिन अगर आप get element by ID use करते हो तो आपको यहाँ पे डायरेक्टली आईडी पास करनी होती है, डिपेंड करता है कि आप क्या यूज़ करने वाले हो। आप यहाँ पे क्वेरी सेलेक्टर भी यूज़ कर सकते थे and then set attribute use कर सकते थे एंड एट्रीब्यूट में आप अपना की वैल्यू पेयर पास कर सकते थे, कुछ ऐसा। एक बार दिखा देता हूँ, अदरवाइज आप लोग कि सर आप दस तरह की चीज़ें यूज़ करते हो। यहाँ पे आप ऐसे यूज़ कर सकते थे, document dot document dot query selector and then आप ऐसे भी यूज़ कर सकते हो, या फिर आप सेट एट्रीब्यूट और एट्रीब्यूट में एस आर सी और एस आर सी की वैल्यू जो हमारा मिल रहा है वो मिल रहा है result dot reader dot result and ये अपनी इमेज की आईडी है, सेव कर दीजिए। सॉरी, इमेज की आईडी क्या थी, इमेज की आईडी थी हमारी ये, इसको कॉपी कर लो एंड यहाँ पे पेस्ट कर दो या सेव कर लो। बस ये फंक्शन क्या करेगा, ये अपने आप से जैसे आपका लोड होगा या जैसे ही आपका जो टारगेट इनपुट फाइल है वो चेंज होगी, ये चीज़ चलेगी और ये अपने आप से इस इमेज पे रिजल्ट सेट कर देगा और आपको url या आपको डेटा वहाँ पे देखने को मिल जाएगा। ये देखिए सेव मैंने किया, अगर मैं यहाँ पे चूज़ करता हूँ ये, ओके ये देखिए, ठीक है। सो अपने आप से यहाँ पे कोई भी इमेज आप चूज़ करते हो तो अपने आप से यहाँ पे आपको रिजल्ट आपको देखने को मिल जाएगा ऑन इंस्टेंट। अब आप इस पर क्लास वगैरह लगा के इसको हाइट विड्थ से मैनेज कर सकते हो। सो लेट्स do that. हम आते हैं यहाँ पे लगा देते हैं क्लास, क्लास क्लास मैं यूज़ करूँगा, विड्थ फिक्स कर दो यार इसकी, या हाइट फिक्स कर दो, ठीक है। मैं इसकी हाइट क्या कर देता हूँ, फिक्स कर देता हूँ हाइट, या मैक्स हाइट, मैक्स हाइट मैं इसकी फिक्स करके रख देता हूँ फिफ्टी, फिफ्टी नहीं है क्या, फिफ्टी टू है, ज़रा देखते हैं। तो मैंने मैक्स हाइट इसकी फिक्स कर दी है, लेट्स सी. ओके, सो मुझे लग रहा है कि हमें चलाना पड़ेगा अपना बिल्ड, हाँ बिल्ड चलाना पड़ेगा। सो लेट्स फाइंड आउट कि हमें कमांड क्या चलाना है। मैं कमांड भूल जाता हूँ, आप कमांड सेव कर करके। तो यहाँ पे आ जाते हैं एंड हमारे नोट्स में कमांड सेव है, यस दिस कमांड सेव कर लीजिए। यहाँ पे आइए, चला दीजिए एंड हमारा एप्लीकेशन तो चल ही रहा है। Let's reload and again select करते हैं कि यस ये हमारा एक्चुअल विड्थ हाइट इसकी हमेशा यही रहेगी और इसको हम सेंटर पे ले जाते हैं। सो हम क्या करते हैं, एम एक्स ऑटो करके सेंटर पे ले जा सकते हैं। लेट्स सी, यस सेंटर पे आ चुका है। बाकी आप बहुत सारी चीज़ें यूज़ कर सकते हो, rounded, rounded, L G, shadow and margin भी दे सकते हो। अपने इमेज को अपने हिसाब से सजा सकते हो, खूबसूरत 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 खूबसूरत, यस ठीक है। तो ये इमेज है एक्चुअली कॉन्टैक्ट की, बाद में हम इसमें सर्वर साइड वैलिडेशंस भी लगा देंगे। यस ये देख सकते हो, तगड़ा।
यस, तो ये प्रीव्यू है। अब अगर आप कॉन्टैक्ट को सेव करोगे, जैसे फॉर एग्जांपल आप यहाँ पे अंकित, अंकित तिवारी एंड कॉन्टैक्ट है, ईमेल है at the rate Gmail dot com, and अगर आपका कॉन्टैक्ट नंबर ये है, this is testing contact image, this is testing contact description, और एग्जैक्टली आप अपने url डाल दीजिए, देन अपने इमेज को सेलेक्ट कर लीजिए। हम इमेज इस बार जो चूज़ करेंगे वो कोई नई सी इमेज होगी, तो भैया दूल्हे वाली फ़ोटो तो मैं नहीं सेलेक्ट करने वाला हूँ, मैं कुछ ऐसी फ़ोटो सेलेक्ट करूँगा जो अभी साइज़ से बाहर भी ना जाए, क्योंकि हमने साइज़ का खेल आपको नहीं दिखाया। यस, ठीक है, तो इसको भी अभी हम लोग सही कर लेंगे जो ऊपर जा रहा है हमारे नैप बार के, ठीक है। एंड ऐड कॉन्टैक्ट पे क्लिक कर देंगे एंड थोड़ा सा टाइम लगेगा। यस, आप देखोगे यहाँ पे हमारा कॉन्टैक्ट सक्सेसफुली ऐड हो चुका है। तो इसको वेरीफाई कैसे करेंगे, लेट्स वेरीफाई। हम क्या करते हैं, क्लाउडनरी पे चलते हैं, क्लाउडनरी पे वेरीफाई कर लीजिए एंड अपने सर्वर पे ही वेरीफाई कर लेंगे। लॉगिन कर लो, login with Google, yes, and continue, and here we go. मेरी फोटो क्रिएटर इवेंट की आई थिंक आपको दिख जानी चाहिए। Okay, so let's find out दिखी कि नहीं दिखी। थोड़ा सा टाइम ले रहा है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, मौज करेंगे, गाना गाएंगे। एंड यस, अपने मीडिया लाइब्रेरी में चलेंगे, मीडिया एक्सप्लोरर में चलेंगे, यहाँ पे मेरी फ़ोटो दिखेगी आपको, कुछ ये रही फ़ोटो। और अगर हम अपने कॉन्टैक्ट्स वाले डेटाबेस में चलते हैं, रिफ्रेश करते हैं, so you will find Ankit Tiwari, the name of the contact, where is the name, yes ये रहा, एंड कॉन्टैक्ट पिक्चर इमेज ये है। इस पिक्चर इमेज को कॉपी करिए एंड लेट्स सी, इसको चलते हैं और हम यहाँ पे सेव करते हैं and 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 yes, image आ चुकी है। साथ ही साथ में हमारे पास पब्लिक आईडी भी आ चुकी है। सो इफ़ यू वांट तो आप पब्लिक आईडी को भी आप यूज़ कर सकते हो अगर चाहिए तो। नहीं रिक्वायरमेंट है, हो सकता है आपको कस्टम url बना तो यूज़ करो, अदरवाइज इसको छोड़ दो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। सो आप इमेज को cloud पे अपलोड कर पा रहे हैं और अपने डेटाबेस में यूज़ कर पा रहे हैं, मतलब रख, रख पा रहे हैं, जिससे हम जब दिखाएंगे तो यूज़ करेंगे। Final and the last thing, हम सर्वर साइड वैलिडेशन देखेंगे नेक्स्ट वीडियो के अंदर। कस्टम इमेज वैलिडेशन बनाएंगे, वैलिडेटर बनाएंगे और इमेज के साइज वगैरह को वैलिडेट करेंगे। चलो भाई, आई थिंक मजा आया होगा। मिलता है नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। और अभी तक आपने वीडियोस नहीं एक्सेस की तो प्रोजेक्ट तगड़ा है, जाके एक्सेस करिए, बहुत सारी चीज़ आप सीखोगे, मजा आने वाला है। ओके बाय बाय, जय हिंद जय भारत। और प्लेलिस्ट को यार क्या करिए, बुक मार्क कर लीजिए आप, जैसे आपको डायरेक्टली वहीं से सीख सको ना। चलो भाई बाय बाय, जय हिंद जय भारत।